क्या आप गांव में रहते हैं या फिर किसी ऐसी जगह में रहते हैं जहां पे इंग्लिश बिल्कुल भी नहीं बोली जाती है? क्या आप इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं और आपकी इंग्लिश एकदम वीक है और आपको ऐसा लगता है कि इंग्लिश बोलना एकदम कठिन है या फिर असंभव लगता है, तो ये वीडियो लेक्चर आपके लिए है। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं Ramesh Nishad and Abhipsa education for excellence की इस ऑनलाइन क्लासेस पर आप सभी का स्वागत है। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Spoken English की एक ऐसी स्ट्रेटजी जिसके द्वारा आप इंग्लिश पढ़ना एंड बोलना एकदम जीरो से सीख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कि हम किन किन चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम जान लेते हैं कि हमने आज तक स्कूल्स में या कॉलेज में क्या-क्या चीज़ें हमने सीखा हुआ है। तो स्कूल्स एंड कॉलेज में हमें किन किन चीज़ों को बताया जाता है। तो स्कूल्स एंड कॉलेज में नॉर्मल स्ट्रक्चर्स यानी नॉर्मल सेंटेंसेस ही बताए जाते हैं जो कि इंग्लिश बोलने के लिए सफिशिएंट नहीं है। जैसे कि हमें इंग्लिश स्कूल्स में या कॉलेज में बताया जाता है कुछ स्ट्रक्चर्स जो कि कुछ इस तरह से रहते हैं जो कि टेंसेस के स्ट्रक्चर्स है, जिसमें आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस या present simple tense, past tense या फ्यूचर सिंपल टेंस, इन सारी चीज़ों को बताया जाता है। फिर कंटिन्यूस की बात आती है, फिर परफेक्ट की बात आती है, फिर परफेक्ट कंटिन्यूस की बात आती है, जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ बारह ही स्ट्रक्चर्स पढ़ते हैं, यानी बारह तरह के जितने भी सेंटेंसेस हैं इन्हीं सेंटेंसेस के बारे में हम स्टडी करते हैं, जो कि इंग्लिश बोलने के लिए, अपने विचारों को इंग्लिश में व्यक्त करने के लिए, अच्छे तरीके से व्यक्त करने के लिए सफिशिएंट नहीं है। इसके अलावा ढेर सारे स्ट्रक्चर्स हैं जिनके बारे में हमें पढ़ाया नहीं जाता है, जिसकी वजह से हम इंग्लिश को अच्छे से नहीं बोल पाते हैं। तो दोस्तों आज हम देख लेते हैं कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स, कुछ ऐसे सेंटेंसेस जिनके द्वारा हम अपने विचारों को बड़ी ही आसानी से इंग्लिश में व्यक्त कर सकते हैं। तो कुछ विचार ऐसे भी रहते हैं जिसमें हम जोर दे करके बोलते हैं कुछ सेंटेंसेस, जैसे मैं इंग्लिश बोलता तो हूँ, वो मेरा काम करता तो है, मैं सुबह जल्दी उठता तो हूँ। तो जोर दे करके बोलने वाले सेंटेंसेस, तो जोर दे करके बोलने वाले सेंटेंसेस जो, जो कि प्रेजेंट में, पास्ट में एंड फ्यूचर में हम कैसे बोले, तो इसके स्ट्रक्चर्स के बारे में हम आगे एकदम डिटेल में स्टडी करेंगे। इसके साथ साथ कुछ ऐसे सेंटेंसेस रहते हैं जो कि होने के सेंस में होता है, जैसे वह एक डॉक्टर है, वह एक टीचर है, मैं एक इंजीनियर हूँ। तो इस तरह के सेंटेंसेस प्रेजेंट में, पास्ट में एंड फ्यूचर में हम कैसे बोले, तो इसके बारे में हम एकदम डिटेल में देखेंगे। कुछ सेंटेंसेस ऐसे रहते हैं जिसमें हम अधिकार के सेंस में बात करते हैं, जैसे उसके पास कार है, ही हैज़ अ कार, जैसे उसके पास गाड़ी है, घोड़ा है, मेरे पास घर है, इस तरह के सेंटेंसेस हम कैसे कहेंगे, तो इसका अलग ही structure present, past and future में। इसके बाद कुछ ऐसे सेंटेंसेस रहते हैं जिसमें हम एबिलिटी दिखाते हैं, क्षमता दिखाते हैं, जैसे मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ, आई कैन स्पीक इंग्लिश, तुम पढ़ सकते हो, यू कैन रीड। तो इस तरह के सेंटेंसेस प्रेजेंट में, पास्ट में एंड फ्यूचर में हम कैसे बोलेंगे।
कुछ ऐसी चीज़ें रहती हैं जिसमें फुल कॉन्फिडेंस नहीं होता है, तब के सेंस में हम, जैसे हमें इंग्लिश थोड़ी थोड़ी आती है, तब के सेंस में हम क्या कहेंगे, मैं इंग्लिश बोल पाता हूँ, I am able to speak English. तो इस तरह के सेंटेंसेस पाने के सेंस में, पाता है, पाती है, पाते हैं, या फिर पास्ट में, फ्यूचर में, तो इस तरह के सेंटेंसेस हम कैसे बनाएंगे इसके बारे में हम स्टडी करेंगे। इसके अलावा कुछ सेंटेंसेस ऐसे रहते हैं जिसमें हम, हमें ड्यूटी दिखाना होता है, जिसमें हमें मजबूरी दिखानी होती है, तब के सेंस में हम कैसे यूज़ करते हैं। जैसे मुझे सुबह जल्दी उठना पड़ता है, I have to get up early in the morning, इस सेंस में, जैसे पास्ट में, फ्यूचर में मुझे पढ़ना होगा या मुझे पढ़ाई करनी होगी, I will have to read, I will have to study, इस सेंस में हम यूज़ कर, करते हैं। तो इस तरह के जो सेंटेंसेस हैं हम कैसे बनाएंगे तो इसके बारे में देखेंगे। कुछ सेंटेंसेस ऐसे भी रहते हैं जिसमें हम शौकिया तौर पे कुछ काम करते हैं, जैसे मैं स्कूल जाया करता हूँ कभी कभार घूमने के सेंस में, कभी कभार आप कह सकते हो कि मैं टूर पे जाया करता हूँ, मैं क्रिकेट खेला करता हूँ या खेला करता था, मैं बचपन में, अ, तैरा करता था, नदी में तैरा करता था, तो इस सेंस में भी हम यूज़ करते हैं। तो इस तरह के सेंटेंसेस हम प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर में कैसे बनाएं। इसके अलावा कुछ काम ऐसे भी होते हैं जिसे हम स्वयं नहीं करते हैं, किसी दूसरे के माध्यम से कराते हैं। जैसे हम स्वयं नहीं हंसते हैं, किसी दूसरों को हंसाते हैं। जैसे हम कुछ काम होते हैं, जैसे मैं कपड़ा अपने नौकर से धुलवाता हूँ, मैं तुम्हें हंसाता हूँ, तो इस सेंस में हंसना को कहते हैं लाफ, लेकिन हंसाना के लिए हम किसका यूज़ करेंगे, तो मेक का यूज़ करते हैं, गेट का यूज़ करते हैं, हैव का यूज़ करते हैं। तो इस तरह के सेंटेंसेस को भी हम आगे डिस्कस करेंगे। और उसके बाद अवश्य के सेंस में हम यूज़ करते हैं, तुम्हें अवश्य उनकी बात माननी चाहिए, ये ज़रूर के सेंस में यूज़ करते हैं। मिलना ज़रूर, शायद के सेंस में यूज़ करते हैं, शायद वो अच्छा लड़का है, है ना। चाहिए के सेंस में यूज़ करते हैं, सकता था के सेंस में, जैसे पढ़ाई, तुम पढ़ाई कर सकते थे लेकिन तुमने पढ़ाई नहीं की इसलिए तुम्हारे कम मार्क्स आए। तो इस तरह के सेंटेंसेस भी हम यूज़ करते हैं, इस तरह के सेंटेंसेस हम बोलते हैं। तो ये सारे स्ट्रक्चर्स के बारे में यदि हमें जानकारी हो जाएगी तो हम इंग्लिश बहुत ही शानदार तरीके से बोल पाएंगे। तो हमारी जो स्ट्रेटजी है वो कुछ इस तरह से रहेगी, जिसमें हम अल्फ़ाबेट्स के बारे में डिस्कस करेंगे सबसे फर्स्ट वीडियो में, फिर सेंटेंसेस जिनको हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, जैसे इम्परेटिव सेंटेंस, जैसे इधर आओ, वहाँ जाओ, मेरी बात सुनो, मेरी बात मानो, इस तरह के सेंटेंसेस, मेरी मदद करो, हेल्प मी, इस सेंस में, है ना, जिसको हम डेली लाइफ में करते रहते हैं, यूज़ करते रहते हैं। जैसे फ्रेजेस है, वाक्यांश है जिनका यूज़ हम करते हैं, पार्ट्स ऑफ स्पीच जिसमें noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition and conjunctions का यूज़, ताकि हम इंग्लिश तो बोलना सीखे, साथ ही साथ हमारी जो ग्रामर है वो भी स्ट्रांग रहे, ताकि हम बोलने के साथ साथ एग्जाम्स में ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आए। तो इस तरह से हम ग्रामर के भी कुछ कुछ पार्ट्स को भी हैंडल करेंगे, अच्छे से देखेंगे।
उसके बाद हम टेंसेस को देखेंगे। टेंसेस में सब्जेक्ट क्या होते हैं, वर्ब क्या होते हैं, ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। एंड उसके बाद ये जितनी भी चीज़ें हैं, जितने भी हेल्पिंग वर्ब्स हैं एंड जितने भी मॉडल हेल्पिंग वर्ब्स हैं, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, पॉजिटिव वर्ब्स के बारे में। और इस तरह से हम पूरे चीज़ों को एकदम डिटेल में हम देखेंगे। तो दोस्तों यदि आप इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले आप करिए कोई ना कोई बुक लेकर के लेकर के आइए, कोई इंग्लिश की बुक या फिर न्यूज़पेपर रोज़ रीड करिए। और सबसे पहला आपका जो रूल है वो है अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेकर के आइए। आप अपना आत्मविश्वास बढ़ाइए कि yes I can do it, I can speak English. जब तक आपके अंदर ये विश्वास ही नहीं आएगा, पड़ोसी आप पर विश्वास नहीं करने वाला। इसलिए आप सबसे पहले अपने अंदर विश्वास लेकर के आइए कि हाँ मैं ये काम कर सकता हूँ, मैं इंग्लिश बोलना सीख सकता हूँ। क्योंकि दुनिया में हजारों लाखों और करोड़ों लोग हैं जो इंग्लिश बोल सकते हैं, जो इंग्लिश बोल रहे हैं, तो मैं क्यों नहीं बोल सकता हूँ। इंग्लिश बोलना आसमान को छूने जितना कठिन नहीं है या फिर पहाड़ को फोड़ने जितना कठिन नहीं है, जैसे दशरथ मांझी ने पहाड़ को तोड़ डाला था छीनी और हथौड़े से। तो इतना भी कठिन नहीं है कि हम इंग्लिश नहीं बोल सकते। इंग्लिश बोलना इट मीन्स किसी लैंग्वेज को बोलना है, क्योंकि इंग्लिश हिंदी छत्तीसगढ़ी की तरह ये भी एक लैंग्वेज ही तो है और इसे हम बोल सकते हैं। तो ये कॉन्फिडेंस लेकर के आइए कि इंग्लिश हम बोल सकते हैं। यदि हम कंपेयर करें हिंदी एंड इंग्लिश की, तो हिंदी इंग्लिश से ज़्यादा कठिन लैंग्वेज है। जी हाँ, हिंदी इंग्लिश से ज़्यादा कठिन लैंग्वेज है और उस लैंग्वेज को हम बोल सकते हैं, समझ सकते हैं, तो इंग्लिश को क्यों नहीं बोल सकते, क्यों नहीं समझ सकते। तो ये कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ गया, तब आप दूसरा आपका रूल रहेगा वो है बेस्ट प्रैक्टिस। आप बेस्ट प्रैक्टिस करिए, क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे दुनिया के कोई भी ट्रेनर, दुनिया के कोई भी टीचर आपको नहीं सिखा सकते। तो आप सबसे पहला है अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाइए कि मैं ये कर सकता हूँ। एंड दूसरी चीज़ है best practice, LSRW, listening, speaking, reading and writing, इन चारों चीज़ों का आप प्रैक्टिस करिए और आप इंग्लिश बोल सकते हैं। और आज से, अभी से आप तैयार हो जाइए, क्योंकि आज से और अभी से हमारी क्लासेस स्टार्ट हो गई है। तो मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।